क्या आपने कभी ऐसा शहर देखा है जहां ना तो सड़कें हैं ना ही कारें? लेकिन नए जमाने के शहर कुछ ऐसे ही हो सकते हैं। सऊदी अरब ने इसकी पहल भी कर दी है। सऊदी अरब ने Neom प्रोजेक्ट के तहत जीरो कार्बन उत्सर्जन वाला शहर बनाने का ऐलान किया है। जियो कार्बन उत्सर्जन से मतलब है कि यहां प्रदूषण का नामो निशान नहीं होगा। यह शहर 170 किलोमीटर के दायरे में फैला होगा। इसका नाम the line होगा। इस प्रोजेक्ट पर करीब 36 लाख करोड़ रुपए खर्च होंगे। Saudi अब तक दुनिया का सबसे बड़ा तेल निर्यातक देश रहा है, लेकिन SALMAN अब देश की इकोनॉमी में विविधता लाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि भविष्य में Saudi की स्थिति अच्छी बनी रहे, क्योंकि Saudi सरकार को समझ में आ गया है कि आने वाला जमाना इलेक्ट्रिक और सोलर एनर्जी का होगा। Saudi सरकार के ही मुताबिक Neom शहर में लोग पैदल चलेंगे, आने जाने के लिए सिर्फ पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल होगा। यह प्रकृति के किनारे बसाया जाएगा। इस शहर में करीब 10 लाख लोगों को बसाया जाएगा। 2030 तक इस शहर में 3,80,000 रोजगार भी पैदा होंगे। इसमें स्कूल, स्वास्थ्य केंद्र और चारों ओर हरियाली जैसी सुविधाएं होंगी। सऊदी अरब के Neom प्रोजेक्ट को इंसानियत के लिए क्रांति माना जा रहा है। इस शहर का निर्माण अगले 1 से 2 महीने में शुरू हो जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि इस शहर में ट्रांसपोर्ट सिस्टम नहीं होगा। यहां 100% क्लीन एनर्जी पर आधारित ट्रांसपोर्ट सिस्टम होगा जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से चलाए जाएंगे। इस आधुनिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम की मदद से पूरे शहर के चक्कर सिर्फ 20 मिनट में लगाए जा सकेंगे, यानी ये ultra hitech transport system होगा। सऊदी अरब के इस शहर को दुनिया का सबसे आधुनिक शहर माना जा रहा है। आने वाले समय में हो सकता है पूरी दुनिया में ऐसे शहर बसाए जाएंगे जहां प्रकृति और इंसानों के जीवन को ज्यादा तवज्जो दी जाएगी।